हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी mooli k parathe. ये पराठे इतने टेस्टी बनेंगे कि जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रुकेगा और इनको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाते हैं अपने स्वादिष्ट mooli k parathe. यहाँ पर हम ले लेंगे मूली, ये मीडियम साइज़ की हमने यहाँ पर चार मूली ले ली हैं। अब इसको हमें एक पीलर की हेल्प से अच्छे से इसको छील लेना है। मूली को हमने अच्छे से छील लिया है। अब एक ग्रेटर लेंगे और मीडियम साइज़ की ग्रेटर से हम इसको ग्रेट कर लेंगे। मूली को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे चौथाई चम्मच के करीब नमक और इसको मिक्स कर लेंगे जिससे कि मूली का सारा पानी निकल जाए। इसको बढ़िया से मिक्स करके 10 मिनट के लिए हम कवर करके रख देंगे। इसके बाद हम बनाएँगे डो। यहाँ पर हमने ले लिया है गेहूँ का आटा। इसमें मिलाएँगे स्वाद के अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच मिला देंगे अजवाइन और दो से तीन छोटा चम्मच मिला देंगे ऑयल और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, जैसे कि हम रोटियों के लिए करते हैं, क्योंकि जब हम paratha बनाएँगे तो स्टफिंग बहुत अच्छे से फिल हो जाएगी और paratha भी बेलने में बहुत ही आसान हो जाएगा। ये देखिए हमने डो बढ़िया से तैयार कर लिया है। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। तब तक करेंगे स्टफिंग की तैयारी। एक बाउल में इस तरह से कपड़ा लेंगे सूती और इसमें सारी मूली को इस तरह से हम डाल देंगे। इसका हमें पानी निचोड़ लेना है और हमें बहुत अच्छे से पानी निचोड़ना है जिससे कि बिल्कुल भी पानी इसमें ना रहे, इसीलिए हमने पहले ही इसमें हल्का नमक मिला दिया था। ये देखिए इस तरह से हमने बढ़िया से पानी निकाल लिया है। इस पानी का आप यूज़ सब्जी बनाने में भी कर सकते हैं। अब मूली को इस तरह से डाल करके हम इसको देखेंगे। आप देख सकते हैं कितना ड्राई हो गया है, इसका पानी अच्छे से मिल गया है। अब इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, दो से तीन छोटी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और आधा चम्मच के करीब डाल देंगे रेड चिली और एक चम्मच डाल देंगे चाट मसाला। इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स और आप इसको एक बार टेस्ट कर लें। अगर नमक डालने की ज़रूरत ना हो तो ना डालें, क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है। हमने इसमें नमक नहीं मिलाया है। अब इसमें हम डाल देंगे कलर के लिए चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी जो स्टफिंग बनेगी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी जब अच्छे से मसाला मिक्स हो जाएगा। ये देखिए बढ़िया से हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम आटे को लेंगे और इस तरह से इसकी छोटी-छोटी बॉल काटेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग छोटी बड़ी लोइयाँ इस तरह से बना लें। अब यहाँ पर हम ले लेंगे एक लोई और इसको राउंड करके इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएँगे इस तरह से और उंगलियों से इस तरह से गोल गोल कर लेंगे और बीच में थोड़ा सा मोटा रखेंगे क्योंकि इसमें हमें फिलिंग भरनी है। अब जितना आपको पसंद हो दो या तीन चम्मच उतनी फिलिंग अच्छे से भर सकते हैं और इसको कवर कर लेंगे। इसको बढ़िया से हम सील कर लेंगे जिससे कि हमारी स्टफिंग बाहर ना आए और इसको इस तरह से अच्छे से सील कर लेंगे और एक्स्ट्रा आटा हटा देंगे। अब इसको उंगलियों से इस तरह दबाकर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएँगे और उंगलियों की हेल्प से इसको दबा करके हथेलियों से इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे।
इस तरह से अंगूठे और उंगली से इसको हम अच्छे से बना लेंगे। अब इसको हमें अच्छे से बेल लेना है बिल्कुल हल्के हाथों से, जिससे कि ये फटे ना। और आप देखेंगे हमारा paratha बिल्कुल भी नहीं फटा है, बहुत बढ़िया से ये हमने बेल कर तैयार कर लिया है। आपको जैसे पसंद हो उतना पतला या मोटा paratha बना सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा paratha बनकर तैयार है और बिल्कुल भी क्रैक्स भी नहीं आए हैं, अच्छे से बेलकर हमने तैयार कर लिया है। एक paratha और हम देखेंगे, ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसमें थोड़ी सी स्टफिंग रख लेंगे और इसको अच्छे से हम सील कर लेंगे। इस तरह से पराठे फटते नहीं हैं और बहुत ही बढ़िया बनते हैं, बेलने में भी बहुत ही आसान हो जाते हैं। और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसको भी हम उंगलियों की और हथेलियों की हेल्प से इसको हम बड़ा कर लेंगे और हल्के हाथों से इसको हम अच्छे से बेल लेंगे, जिससे कि ये बिल्कुल फटे ना। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया paratha बनकर हमारा तैयार है। तवा को हम पहले ही गर्म कर लेंगे और गर्म तवा पर इसको डाल करके जब एक तरफ अच्छे से सिक जाए तब इसको पलट के उस तरफ ऑयल लगा लेंगे। ठंडे पराठे पे कभी भी ऑयल ना लगाएं, इससे paratha अच्छे से सिकता नहीं है। अब पलट के हम दूसरी तरफ भी ऑयल लगाएंगे और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसको सेक लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया paratha हमारा बनकर तैयार है। इसको हमें दोनों तरफ अलटते पलटते अच्छे से दबाकर सेक लेना है। और आप कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है हमारे पराठे में। और इसी तरह से स्पैचुला से दबा करके हम paratha बढ़िया से सेक लेंगे। और ये देखिए हमने paratha सेक करके तैयार कर लिया है। इसी तरह से दूसरा paratha भी हम सेकेंगे। जब एक तरफ हल्का सा सिक जाएगा तो इस तरह पलट के हम उस पर ऑयल लगाएंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरह से पलट के ऑयल लगा लेंगे और मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से पराठे को सेक लेंगे। इस तरह से दबा करके paratha बहुत बढ़िया से सिक कर तैयार होता है। और आप देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है और अच्छे से paratha हमारा फूल भी रहा है। ये देखिए कितने बढ़िया से paratha हमारा सिक गया है। इसी तरह से बाकी पराठे भी हम तैयार कर लेंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया paratha बनकर तैयार है। चलिए अब चलेंगे प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए सारे पराठे बनाकर हमने तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट पराठे बने हैं। ये देखिए कितने बढ़िया से फिलिंग भरी हुई है। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.